हेलो स्टुडेंट्स यह आपका पार्ट फूर वीडियो एक्सेप्टर का पार्ट फूर वीडियो में एक्ससाइट 20.1 पर है क्या निम्रिकित के मान निकली कोसर नमर 17 देखिए जैसे मैंने पिछले वीडियो में बता था उसी टाइप का यह भी कोसर है जानी देखता है करते हों कस् स्च का चिछी टैएंगे क्या होता है क्यार्ट से हो जाएगा यहां से हो जाएगा इंट्रिकेशन ऑक जीरो टू पाई कि यह constant है बाहर निकालते हैं 1 by 2 integration of 0 to pi by 4 0 to pi by 4 यह उपर चाल जाएगा तो क्या हो जाएगा सेक हो जाएगा सेक square अंदर-अंदर अलग-अलग divide कर दो pi by 4 minus x by 2 dx ऐसे लिख सकता हो लो तो आपको पता है सेक square का 10 हो जाएगा 1 by 2 यहां क्या जाएगा 10 10 10 pi by 4 minus में x by 2 और देखो इसका differentiation करके divide में जाएगा यह 0 इसका minus 1 by 2 यहां तो minus 1 by 2 पलटेंगे तो यहां minus 2 लगा जेता हूँ और limit है 0 to pi by 4 यह नहीं जी तो पाई बाई 4 चलो यह 2 से 2 हट जाएगा minus बचेगा minus का 10 pi by 4 minus x by 2 और 0 to pi by 4 यह भी है चलीए देखते हैं अब यहां put कर देते हैं हो जाएगा minus का 10 pi by 4 minus का pi by 4 रखेंगे यहां भी और 2 भी है तो pi by 8 हो जाएगा चलीए और minus और एक formula में का minus तो दोनों plus हो जाएगा फिर 10 pi by 4 minus का 0 by 2 अब की बाद 0 put कर देखेंगे तो minus का 10 यहां हो जाएगा pi by 4 और minus का pi by 8 plus 10 pi by 4 चलीए अब देखेंगे आपे क्या होता है तो इसका घटाएगे तो आजाएगा minus का 10 pi by 8 और plus में 10 pi by 4 तो इसका value आपको पता है root 2 minus 1 और इसका भी 1 होता है तो minus का root 2 plus 1 plus 1 यानि कि minus का root 2 और plus में 2 यह आपका answer यहां से आ रहा है इसको आप सीधा भी करके लिख सकते है 2 minus root 2 ऐसे भी आप लिख सकते हैं समझ गया चलता अगले question पर आप question नमबर 18 देखा जाए question नमबर 18 देखें integration of 0 to pi by 2 अच्छा यहां पर दिया है cos का power 4 x मैं यह काम करता हूँ 4 से भाग और 4 से गुना करता हूँ ठीक है 4 से गुना करता हूँ आपको कि सर 4 से आपने ऐसा गुना क्यों किया मैं बता रहा हूँ आपको देखिए actual में मैं यहां पर लगाना चाहता हूँ 2 cos square theta का formula 1 plus cos 2 theta होता न जी यहीं लगाना चाहता हूँ इसलिए मैंने किया देखो क्या हो जागा 0 to pi by 2 यह limit दिया है मैं यहां पर क्या करूँगा इसे 2 cos square x का power 2 ऐसे ली सकता हूँ न जी whole square कर दिया मैंने अब यहां फॉर्मल लगा देता हूँ 1 by 4 integration of 0 to pi by 2 यहां जागा 1 plus cos 2 x का whole square यहां फिर जे a plus b का whole square लगागे है ठीक है 1 by 4 integration of 0 to pi by 2 1 plus cos square 2 x और प्लस में 2 cos 2 x यह आएगा ठीक है यह प्लस b के whole square करें तो यहां जागा अब यहां पे फिर फंगा है power में है इसलिए मुझे यह वहां पे भी ठीक करना हुआ 0 to pi by 2 यहां देखो क्या करूँगा 1 plus 2 से भाग 2 से गुला करूँगा दो से गुला ठीक है यहां भी दो से भाग 2 से गुला करूँगा 2 cos 2 x d x चेले देखते हैं 1 by 4 integration of 0 to pi by 2 1 plus में यहां देखो क्या हो जाएगा 1 by 2 यहां हो जाएगा इसका फिर से फर्मॉला 1 plus cos 2 x x के जागा 2 x जाता है यानि 4 x आजागा और plus में 2 cos 2 x d x चलिए आगे देखते हैं इसके बाद इसमें से इंटू करेंगा तो 1 by 2 और 1 3 by 2 हो जाएगा 1 by 4 integration of 0 to pi by 2 अंदर आजागा यहां पर 3 by 2 पलस में 1 by 2 cos 4 x और plus 2 cos 2 x जाएगा देखते हैं 1 by 4 इसका हो जागा 3 by 2 x plus 1 by देखो यहां cos का साइन हो जाएगा cos का साइन हो जाएगा और यहां देखो 1 by 2 पर अल्रेड़ी है और यहां इसका differentiation 4 divide में आगा तो 8 में directly देता हूं और plus यहां भी देखो cos का साइन हो जाएगा 2 यहां पर ऊपर है और इसका differentiation में divide में लिख दूँगा 0 to pi by 2 इसका limit दिया है तो यह 2 से 2 कर जाएगा यहां पर कर सकता है न जी चलिए अब यहां पर put करते हैं जो limit दिया है 1 by 4 अंदर क्या एगा 3 pi by 4 हो जाएगा देखो pi by 2 रखेंगे x के जगा 2 2 जा 4 हो जाएगा plus 1 by 8 sin 4 into pi by 2 और plus sin 2 into pi by 2 ठीक है और फिर इसके बाद 0 put करोगे तो हो जाएगा minus का 1 by 4 3 by 2 into 0 plus 1 by 8 into sin 4 into 0 और plus sin 2 into 0 यही न हो जाएगा जी चलिए लेखे 1 by 4 यहां देखो अंदर है 3 pi by 4 plus 1 by 8 यहां देखो आपको काटोगे तो 2 pi होगा sin 2 pi का भी value 0 ही होता है plus sin यहां देखो 2 से 2 कटेगा sin pi का value 0 ही होता है ठीक है तो मैं सीधे 0 ही लिखेंगे इसको भी हटाकर ठीक है यहां भी मैं 0 लिख देता हूं plus 0 क्यों क्योंकि sin pi का value 0 होता है ठीक है minus 1 by 2 यह सारे तो अंदर 0 ही है समझेगे ना यह सारे 0 यह बच गया इसमें 2 कर दो 3 pi by 16 यहां से इंसर आजागा चलते हैं अगले कोशन पर इसका समाकर निकाल लिखने पहले तो आप इसे अलग से ले लो और इसका integration कर तो इसको परिमेकरन कर दो हर का स्वारी हर का परिमेकरन कर देता है ठीक है और उसके बाद आगे सौन किया जागा रूट अंडर 3x प्लस 4 है और माइनस रूट अंडर 3x प्लस 9 है इंटू करेंगे रूट अंडर 3x प्लस 4 से उपर भी और प्लस में root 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 सकता हूं 3x plus 2 3x plus 4 का power 1 by 2 और plus 3x plus 9 का power 1 by 2 और नीचे देखो नीचे हो जागा 3x plus 4 और minus 3x minus का 9 3x से 3x कड़ जागा यहाँ पर कटे करना जी तो यहाँ से आ जागा आपका आ जागा यहाँ देखो minus का 5 यहाँ आजाएगा आपका 3x plus 4 का power 1 by 2 और plus 3x plus 9 का power 1 by 2 इसका वेलू मैं यहाँ पर निकाला ना तो इसको नहीं रख देंगे चलिए तो minus 1 to 0 minus 1 by 5 बाहर जाएगा जाएगा यहाँ बच जाएगा आपका 3x plus 4 का power 1 by 2 और plus 3x plus 9 का power 1 by 2 यहीं ना है जी dx तो लिए अब इसका समाकर निकाल देते हैं तो आप जानते हूँ minus 1 by 5 इसका power में एक जोड़के power नीचे तरग ना तो 3x plus 4 का power 3 by 2 power को नीचे उतार देंगे और into में इसका differentiation करेंगे तो 3 divide में आएगा पलस इसका भी 3x plus 9 का power 3 by 2 power नीचे उतरेगा 3 by 2 और इसका differentiation divide में आ जाएगा आपका limit है minus 1 to 0 minus 1 to 0 आगे solve करते हैं तो यहां हो जाएगा minus 1 by 5 अंदर यहां देखो क्या होगा यह उपर चलेगा 2 by 9 3x plus 4 का power 3 by 2 और प्लस यहां भी 2 by 9 नहीं होगा 3x plus 9 का power 3 by 2 और limit है आपका minus 1 to 0 minus 1 to 0 तो 2 by 9 यहां बाहर निकाल देते हैं तो minus 2 by 45 होजाएगा अंदर बचेगा 3x plus 4 का power 3 by 2 plus 3x plus 9 का power 3 by 2 और limit है minus 1 से 0 तो नहीं पहले 0 रखते हैं माइनस 1 लखेंगे माइनस 2 बट्टा 15 अच्छा पहले 0 रख रहा है ना जी यहां पर तो हो जाएगा 3 into 0 प्लस 4 का power 3 by 2 और यहां भी हो जाएगा 3 into 0 plus 9 का power 3 by 2 ठीक है अच्छा माइनस 1 पूट करना है तो माइनस 1 पूट करना है यहां भी माइनस है ठीक है तो यहां एक फॉर्मिली में का माइनस एक यहां माइनस तो प्लस मैं कर देता हूं 2 by 45 2 by 45 अंदर हो जाएगा 3x के जाएगा माइनस 1 न 3 into minus 1 middle bracket देता हूं 3 into minus 1 plus 4 का power 3 by 2 और 3 into minus 1 ठीक है और plus 9 का power 3 by 2 ठीक है अब यहां पर देखो मैंने 0 और माइनस दो बटा 15 अंदर यह 0 हो गया फोर बचा है फोर को हम 2 का square और power में है 3 by 2 ठीक है और प्लस यहां यह 0 हो गया 9 बचा 9 को 3 का square power में है 3 by 2 और प्लस 2 बटा 45 अंदर देखो क्या होगा माइनस का 3 plus का 4 1 न जाएगा 1 का power 3 by 2 ठीक है समझ गया न और यहां देखो क्या आएगा यहां यहां जाएगा छे छे का power 3 by 2 समझ रहा ना बात को चलिए देखे क्या होता है यहां पर यह 2 से 2 कड़िया यहां दो बटा 45 दो बटा 45 यहां दो हो यह वन ही होगा वन का power 3 by 2 1 अचा यहां पर है 6 का power 3 by 2 तो मैं इसे चाहूं तो ऐसे नहीं लिख सकता हूं यह हो जाएगा 6 root 6 6 root 6 हो जाएगा ठीक है यह आगे इसको solve करते हैं थोड़ा सा इन दोनों को जोड़ देंगे न तो जोड़िएगा तो यह कितने हो जाएगे यह दोनों जोड़ेंगे हम लोग तो यहां पर यहां पर दोनों जुड़के हो जाएगा कितना हो जागा मैंनस 20 45 और इंटी में हो जाएगा 35 35 35 हो जाएगा और कि यहां दो बटा 45 दो बटा 45 डेकेट कें अंदर फे रूट अगर इसको सॉल्ड करते हैं ठीक है इसमें से एक काम करते हैं मैंनस la 5好吃 निकाल देते हैं यहां अंदर बचेगा 35 माइनस यहां पर 1 माइनस मैनस कौमन है और छे रूट छे माइनस का 2 बच्टा 45 अंदर आ जागे है घटेका तो 34 माइनस से रूटछे अभी दो और कौमन भातन छार देखा माईनस का 4 बच्टा 45 जया Better 17 माईनस 3 तिन स्व का यहां दख़र विच्ण नंबर में हम लोग पुट कर देंगे साइन X को T सरहीं इसे डिफ्रेंशियेट करेंगे विट रस्पेक्ट तो एक्सक्रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशियेट करेंगा तो कॉस x हो जाएगा बराबर में dt बटा में dx, यानि कि या जगा cos x dx बराबर में dt, अब थोड़ा सा इसमें limit पर भी ध्यान देना होगा, देखो, यहाँ पर x बराबर 0 है, x बराबर 0, तो t बराबर क्या हो जाएगा, तो t बराबर हो जाएगा sin 0, limit में भी change करेंगे, sin 0 का value 0 है, अच्छा, x बराबर में pi by 2 है तो t बराबर क्या हो जाएगा, sin pi by 2, यानि sin 9 का value 1, sin pi by 2, यानि कि 1 आगया, समझ गया न, चलिए अब देखिए, यानि कि हमें limit में भी अब change करना होगा, 0 हो गया t का value, और 1 हो गया, 0 to 1, और 1 प्लस t का q, t का q, और into dt आजाएगा, यही न हो जाएगा आपका, चलिए आग पते हैं, power में एक जोर के power को निचे उता जाना, 4 by 4, limit has 0 to 1, इसका differentiation 1 होगा, कोई problem नहीं है, हो जाएगा, 1 प्लस 1 का power 4 by 4, और minus 1 प्लस 0 का power 4 by 4, यानि यहां आजाएगा, 2 का power 4, आपका 16 बट्टा 4, और minus में 1 बट्टा 4, यानि 15 बट्टा 4 यहां से इसका answer ना जाएगा, चलते हैं, अगले कोर्षन पर, अगला देखिए, अब 21 नम्मर देखिए, आप सोचाओ को कि सर, limit में क्यों change कर रहा है, ऐसे कोर्षन में, एक्चुल में यह तो limit x के लिए दिया है, तो हम t मारना है, तो उसके लिए limit में change नहीं करना होगा, इसले किया जा रहा है, तो यहा बराबर में, dt वर्टा में, dx, यहां जाएगा, sin x dx बराबर में, माइनस का dt, चली देखिए, इंट्रिगेशन, अब यहां देखो, limit में change तो करना है ना, जी पहले, पहले limit में ही change करना है, जरूरी होगा, ठीक है, एक्स बराबर 0 लेते हैं, तो यहां से, बताइए तो आप आपका, cos pi by 2, cos 90 के value 0, यानि limit हो जाएगा आपका, 1 to 0, और 1 plus t square, 1 plus t का whole square, और यहां पर आजाएगा, minus का dt, तो मैं minus बाहर लगा देता हूं, चली पर इसका आपको पता ही है, समाकल क्या होगा, 1 plus, 1 plus t का whole cube, और बटा में 3, हाना, और limit है आपका, 1 to 0, चलीए, अभी जब 0 रखोगे, अभी जब 0 रखोगे, तो अंदर आ जाएगा, 1 plus 0 का whole cube by 3, और minus, और यह minus तो plus हो जाएगा, 1 plus 1 का power 3 by 3, चली आगे solve को रगो, तो यह आपका minus का 1 by 3 हो जाएगा, और यह 2, 2 का cube, 8 by 3, यानि 7 by 3, यहां से इसका answer आएगा, चलते हैं, अगले question पे हो, चली अगला question लखते है, question number 22, उसी type का question है, पिछले questions के तरह, put करेंगे, यहां पे, sine theta को t, differentiate करिए, with respect to theta, sine का cos हो जाएगा, cos theta बराबर में, dt, वर्टा में, d theta, तो cos theta, d theta बराबर में, dt, अब limit को भी chain करेंगा, कह रहा है, theta बराबर 0 दिया है, तो t बराबर में हो जागा, sine 0, यानिकि 0, theta बराबर में, pi by 2 दिया है, तो t बराबर में हो जागा, sine pi by 2, यानिकि 1, यानिकि अब limit में change हो जागा, वह हो जागा, 0 to 1, a plus b, यहां पे क्या जागा, t आ जागा, t का whole cube dt, चले, इसका integration तो आप जानते हूं, power में एक जोड़ देना है, ठीक है, क्या हो जागा, यहां हो जागा, मैं थोड़ा बड़ा bracket ले लखाऊ, a plus bt का power, a plus bt का power 4, और बटा में 4, और इसका differentiation करेंगा, तो b आएगा, वह भाग में आ जाएगा, ठीक है, यानिकि 4 b मैं सीधे लिखना, उल्टा इसका differentiation करकर divide में आगा ना, और limit है 0 to 1, यह ना है जी, चलिए इसको solve कर देते हैं, ठीक है, यहां से solve कर देते हैं, यहां पर, actual में आपका answer जो है, यह simplest form में दिया है, तो इस तरह ना तोड़के, मैं पहले यहां a plus b का whole q वाला formula लगा जेता हूं, ठीक है, उस तरह से बहतर रहेगा, क्योंकि आपका answer जिस form में दिया, उसी तरह सा हम लोग भी चलेंगे, ठीक है, और plus में b cube, ठीक है, चलिए, आप अब इसके बाद लगाते है, formula, चलिए, सबका अलग अलग करो, इस तरह से ठीक रहेगा, तो यहां देखो, आप इसका जब integration यहां पर करोगे, यहां पर integration करोगे, तो यहां हो जाएगा, a cube t, समझे रहे लो, a cube t, a cube t, plus 3, a square b, t square by 2, ठीक है, प्लस 3, a, b square t cube by 3, b, plus b cube, t का power, t का power, यहां हो जाएगा, 4 by 4, और limit है, 0 to 1, चलिए देखते हैं, इसके बाद क्या होता है, यहां पर, यहां दखो, यह 3 से 3, कट गया, मैं अंदर, lcm ले लू, क्या हो, lcm ले लेता हो, पहले, lcm ही ले लेना, उचित रहेगा, lcm में, आपका, यहां पर, आ जाएगा, 4, यहां जाएगा, 4, a cube t, प्लस, यहां, 6, a square, b, t square, प्लस में, आपका एगा, 4, a, b square, t cube, और प्लस में, b cube, t का पावर, 4, 0 to 1, समझे रहें ना, बात को, चलिए, अब यहां पर, मैं क्या करूँगा, यहां पर, एक बार, 1 put कर दूँगा, और एक बार, 0, और बीच में, माइनस आगा, तो, 1 put तो, यहां देखो, 1 by 4, अंदर देखो, 1 put कर नहीं, 4 a cube, into 1, चाहिए, आप नहीं भी दिखोगे, तो, कोई दिखाद नहीं, मैं सीधे, आप यहां लिख देते, ठीक, अरे, 1 से into होगा, तो, यहीं नहीं आएगा, तो, मैं सीधे यह भी लिख सकता हूँ, कि 1 by 4 a cube, ठीक है, प्लस 6 a square b, क्योंकि 1 रखने पर यह into करेगा, तो, यहीं हैगा, प्लस 4 a b square, और प्लस b का cube, समझ गया ना, ठीक है, जिरो रखने पर यह सारा 0 हो जागा, तो, उसको लिखने की कोई जरूरत नहीं है, समझ गया ना, यहीं आपका answer हो जाएगा, समझ गया, अब दिखा अग 0 to pi by 2, pi by 2 रखो, log 1 plus sin pi by 2, और minus log 1 plus sin 0, यहीं ना हो जागा, जी, चलिए, अब देखिए, यहाँ पर, sin pi by 2 का value 1, तो, 112 हो जागा, log 2, बेस में चाहिए, तो, यह दे सकता है, और minus log 1, चलिए, तो, यहाँ log e, बेस में है, और यहाँ 2 है, minus log 1 का value 0, यानि बच गया log 2, answer आग चलते हैं, अगले question पर, चलिए, अगला question 24 पर चलते हैं, इसमें देखिए, आपको put करना होगा, put करना होगा, sin 2t को, कुछ माल नहीं, चलो, z माल नहीं, इस time में, differentiate करते है, with respect to t, तो, कि इसमें variable t दे दिया है, तो, sin का यहाँ cos हो जागा, cos 2t, और 2t का 2 हो जागा, बराब में dz बढ़ता में 2, चलिए देखते हैं, अब देखिए, इसका limit भी तो chain करना था भईया, अचा चलो, देखो तो, आपका दिया है, यहाँ पर, t बराबर 0, तो, बताओ, तो, z बराबर में, sin 2 into 0, तो, क्या जागा, sin 0, 0 ही आ जागा, अचा, t बराबर में, pi by 4 रखेंगे, तो, हो जागा, z बराबर में, z बराबर में, sin 2 into pi by 4, यह कट जाएगा, आपका 2, sin pi by 2, 1 आ जागा, z का value 1, लिमिट हो जागा, 0 to 1, और इसके जागा, पर जागा, z, ठीक है, ना, z आ जागा, ठीक है, यहाँ, z का power 3, और यह हो जाएगा, आपका d, z बता में, 2, यह two constant है, 1 by 2, और इसका integration तो पता है, यह power में, एक जोर के power को नीचे note कर दो, चलिए, 1 by 2, आप चाहो, तो अंदर ही रख सकते हो, 1 का power 4, बटा 4, 0 का power 4, बटा 4, तो यह आपका 1 by 4 होगा, 1 by 2 बाहर है, तो आपका जाएगा, यहाँ से 1 by 8, एंसर आ जागा, 1 by 8, आपका एंसर कोर्षन पर, चलिए, अगला कोर्षन देखते हैं, इसका सेकेंड नमर, थोरा से सेट करना होगा, 0 to 5 by 2 दिया है, रूट साइन ठीटा दिया है, रूट साइन ठीटा, अच्छा, और फिर कॉस है न, तो मैं इसे कॉस स्क्वार ठीटा का होल स्क्वार इंटू, मैं कॉस यहाँ पर, अब integration of 0 to 5 by 2, इसे मैं ऐसे कर देता हूँ, साइन ठीटा का पावर 1 by 2, और इसको कर देता हूँ, 1 minus साइन स्क्वार ठीटा, और स्क्वार ठीटा को, और फिर स्क्वार इसका देता हूँ, ठीक है, और फिर यहाँ पर आपका हो जाएगा, कॉस ठीटा अंदी ठ पर अगले स्टेप में, 0 to 5 by 2, यहाँ है, साइन ठीटा का पावर 1 by 2, अंदर देखो हो जाएगा, 1 minus 2 साइन स्क्वार ठीटा, और प्लस में, साइन स्क्वार ठीटा का होल स्क्वार, ठीक है, इसको बड़ा बेकर कर जाते हैं, कॉस ठीटा, डी ठीटा, अब यहाँ पर ठीटा बड़ाबर में टी, ठीक है, यहाँ से डिफ्रेंशीले करता हूं, with respect to theta, तो cos theta घाएगा, cos theta बड़ाबर में dt, बड़ा में d theta, यानि के, cos theta d theta बड़ाबर में dt, अब limit में भी थोरा chain करना होगा, करा Persis स्टीटा बड़ाबर 0 दिया है, theta बड़ाबर 0, तो T ठीटा इकॉल टूपाई वाई टू यहां से आपका टी बराबर में हो जाएगा साइन पाई बाई टू यानि कि उसका वैलू वन हो जाएगा समझ के रहा है तो अब ध्यान से यहां पर पूट करेंगे लिमिट 0 to 1 हो गया यहां पर आगा T T का पावर 1 by 2 देखर के अंदर 1 माइनस यहां हो जागा 2 T स्क्वार और प्लस यहां T का पावर 4 यहां पर D T आजाएगा ठीक है यह अंदर इंटू कर जोते हैं 0 to 1 यहां हो जागा T का पावर 1 by 2 माइनस 2 T का पावर 5 by 2 प्लस T का पावर 9 by 2 ठीक है चलिए अब यहां से इसका समाकल हम लोग निकाल देते हैं चलिए भईया क्या हो जागा पावर में एक जोड़ोगे T का पावर 3 by 2 पावर नीचे जागा तो उपर पलड़ जागा 2 by 3 में लिख देता हूं माइनस टू यहां देखो क्या होगा माइनस टू छोड़ो ना बाद में लिखा जागा पहले इसको देखो पावर में एक जोड़ोगे तो 7 by 2 7 by 2 नीचे आगा वह पल्टेगा 7 by 2 जो है उपर तो 4 by 7 यहां हो जाएगा पलस यहां टी क्या पावर इसमें पावर में एक यह 1 पुट करने पर होगा और आपका 0 पुट करने पर ना 0 ही हो जाएगा तो इसको भूल जाओ इसको खाली LCM ले लेते हैं ठीक है यहां पर क्या होगा चलिए तो तीनों का LCM लेलो यहां पर LCM आपका होगा 231 इनों का LCM इसमें इससे बाग करेंगे तो 77 आएगा और 77 मे 2 से गुना कर देंगे तो आपका आजागा 146 माइनस इसमें इससे भाग करेंगे तो आपका 33 आएगा और 33 में गुना कर देंगे 4 से तो आपका आजागा 132 पुलस इसमें इससे भाग करेंगा तो 21 आएगा और 21 में भाग कर देंगे गुना कर देंगे 2 से तो 42 हो जाएगा तो 151 और क्या है जी आपका 42 है जूर जागा आपके जोर देंगे और इसको घटा देंगे इसको घटा देंगे तो आप आपका जगा 64 बटा में 1231 कए आपका एंसरों लिक्न आपको इसका डिफरेंट दे रहा है लेकिन उसे घबडाने कि कोई दिक्कत नहीं है वो यो शकता कई परने मिस्टेक किया हो यह एक बार स्टेक किया है मैं एक बार देख लेता हो से सब ठीक है अब भी देख लो रूट अंडर sin x और इसे में ऐसे निख दिया कॉस का पावर 5 है तो मैंने कॉस स्क्वाइर का इसक्वार का स्कार इंटु को से 5 हो कॉस्टीटा हो जाएगा यह दीटीटा इधर रखेंगे साइन पाइब टू तो आजाएगा वन चलिए तो जीरो टू वन यहाँ पर टी रखेंगे ना साइन ठीटा जाएगा टीटा पार वन वे टू ब्रैकेट में वन माइनस टू टीए स्क्वाइर और यहाँ पर इसमें करेंगे और बताएंगे कि हमारे चैनल के वीडियो कैसे लगते हैं आपको तीन चैनल को सब्सक्राइब करना होगा पहला है पाथ पैंडर क्लासे छप्रा बाट फ्रैडर क्लासे सचश्ब्रा दूसरा है भारती भावन रवीकांट संसर और तीसरा चनल है रवी कान सर के राम से तीनों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे इसे लेटर वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे है और इससे समझ नोट्स के लिए www.ravikansar.in पर जाएंगे रवी कांसर.in पर जाएंगे थैंक्स पर वाचिंग दा वीडियो थैंक्स पर वाचिंग